हेलो यूटिफुल टेगनेंटोमेट वेल्कम बेल तो मैं यूटूब चैनल ममा बेभी गाइड आज के इस वीडियो में बहुत ही इंट्रेस्टिंग ट्रॉपिक होने वाली है क्योंकि टेगनेंसी तो कंसेप हो ही जाती है धीरे-धीरे करके नाइन मंत में गुजर जाता है नाइन मंत गुजर जाने के बाद इंट मोमेंड पर आता है डिलेवरी होने कट है उसमें बहुत सारे महला जो होती है इस समय बहुत जादा कंशूस हो झाती है कि नॉर्मल डिलेवरी कराओ यसी सिक्ष्षिन कराओ अगलब बगल से डिलेवरी के समय दर्ध का कारण सुनकर वह घबरा भी जाती है और अच्छी खासी नॉर्मल डिलेवरी होकर भी उनकी सिजेरियन करवानी पड़ती है उनको अपनी च्वाइस पी अनसर क्योंकि यह उनकी च्वाइस रहता है उसके लिए बहुत ज़्यादा उनके मन में डर हो जाता है डर बैठ जाता है कि नॉर्मल अच्छी खासी अपनी हेल्दी बॉड़ी को वह अपने नुकसान करवाने के चकर में पढ़ जाती है तो इसलिए यह वीडियो आज के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है इसलिए इस वीडियो में इंड तक हमारे साथ बने रही है नॉर्मल डिलेवरी होने के समय ऐसे तीन मैं इस वीडियो में बताने वाले हूं अब तक हास रहा है सारे सर्च से तक्नीक के बहुत खास रहा है डोक्टरों ने भी इससे सजेस्ट करते हैं कि इस टेकनीक से अंप्रेदिंग को फीरो करती है तो आपकी डिलेवरी कम से कम 10 पर फूस के जगह आप पांच बार में समय होता है वो 24-48 गंडे तक भी जा सकता है उस समय को भी हम कम कर सकते हैं बहुत हर तक इस ब्रीधिंग टेक्निक से कई बर क्या होता है कई लेडिज को यह पता नहीं होता है कि फूस करते के समय में कैसे क्सट करना चाहिए कैसे उनको करना की सांस लेनी चाहिए और कैसे उनको उसकर पर चाहिए चाहिए बागत जड़ी से बाहर आसप ऑपडती में आप्ँ पर सिटेल में तो कोई भी कर पाती हैं जब तक कि आपका लेवर पिन बहुत जादा हाई लेविल पे नहीं देती है कि आपको कैसे करना है आपका बच्चा बाहर जंदी कैसे आ सकता है आपको दर्थ होने पर क्या करना चाहिए इन सब इन सब चीज़ों के गौर्रमेंट फूस्पीटल नहीं रखा जात पर सकता है यहां यह नुम्मिनल को सिजरियन करवाना भी पर सकता है और उस समय हमें भी पता होता है कि ऐसे करना चाहिए उस समय हम कर नहीं पाते हैं बात में हमको खत्रा जहलना पड़ जाता है इस्टार्टिंग में होती क्या है कि जब आपका लेबर पेन आता है तो लेबर पेन तुरी एश्टेप में आता है पहला इस्टेप जो होता है बहुत ही ज्यादा ड्यूरिशन में परदास्त कर सकते उस समय ऐसन만 होता है जो आपको one a सबसे में क्या होता है आपके सेंटीमिटर या 1ist सबसेति कंद distingu में रहें हैं और नी XML रोट या वन हनती होता है ऊपका आपका य derivatives पेर का दूसरे स्टेज में क्या होता है गर्भासाय का यानि उट्रस का मूँ कम से कम 3-4 cm खुल जाता है उसमें क्या होता है बहुत ज्यादा डिशार्ज होने लग जाता है उस समय आपको 5-5 मिनट 10-10 मिनट पर आपको एक्जामिनेशन करती है चेक करती है कि आपका कितना आपकी डिलेवरी होने में यानि कि वच्छा वाहर आने में उस समय यह टेकनीक आपको फॉलो करनी है तिसरी स्टेज क्या होता है कि जिस समय आपका बेवी कम पूरी 10 cm तक उपन हो जाता है उस समय आपकी बेवी की नॉर्मल डिलेवरी हो पाती है आपको 2-3 पूस में ही आ आपको पहले पता है कि फॉस्ट एस्टेट में क्या होता है हलकी जलकी लेवर पिंट इस्टार्ट होती है यानि कि 2-3 मिनट तक यह पेन आपके बॉडी में रहती है कमर में पेट में आपके प्राइवेट पार्सने पेट उस समय लेवर पिंट रहती है तो 2-3 मिनट आपक आपको नाक से सांस लेना है और मुह से छोड़ना है कुछ इस तरीके से आपको करना है इस तरीके से आपको फर्स्ट स्टेज में लेवर्पिन होता है तो इस समय आपको जब आपको लेवर्पिन आए तो इस तरीके से आपको पूस करते रहना है इससे क्या होगा कि आप नोट कर सकते हैं जब आप नाग से सांस लेंगे और मुह से छोड़ेंगे तो नाग से सांस लेते समय आपके सीने से सांस जाता है सीले से सांस उभरता है और मुह से छोड़ते समय आपके पेट पर प्रेशर पड़ता है इससे क्या होगा कि जब नाक से सांस लेंगे और मुह से छोड़ेंगे छोड़ने के समय आपको पेट पर प्रेशर पड़ेगा उस समय जो होता है पेभी पुस होता है और नीचे के सब्सकैर बारेशसंट जो है कम हो जाता जाना कि पहले 2-3 मिनट feat 2-3 मिंट तक आप आई शॏ 1 think मिनटी टीश जब आपको पेन वहां इतना ही देड़ मिर्भी आपको फूस करना है दीरे दीरे से अराम से सांस लेना है नाकों से और मुह से अराम से आपको छोड़ना है इस समय बच्चे अपूस होता है निचे की तरफ ऐसे करने से आपको एक से दो घंडे में भी आपको एक से दो घंडे में ही ऐसा पूस करने से आपकी बच्चे नॉर्मन तरीके से बहुत और तेज पेन आ रहा है आपको कमर लगेगा कि आपका टूठ रहा है तोड़ीसे ऐसे शी महसुस्थ और लेगए कुछ फारड करनी इस तरीके के आपको पर मैंसूस होगा बस इससे डरना नहीं है मैं बात आपको डराने के लिए नहीं बतारे हुम क्योंकि आप तरल नहीं सकते हो क्योंकि पूरी जिंदगी के प्रेखने करने से अच्छा है आप आधे गंड़े पेन को और आपकी जो यूट्रस कमूं होता है 10 cm तब खुल जाता है बेबी आसानी से पुछ होकर बाहर निकल जाता है आपके डिलेवरी जब हो जाती है उसके बाद आपको पेल चूम मंतर भोज आता है प्लेशेंटा भी वाहर निकल आता है उसके सांथ आपको दर्ध कब पता भी नहीं चलेगा कि दर्ध कब आ रहा था और किस तरीके से आ रहा था असानी से आपका बेबी प्यारा साथ की गुद में होगा और आपको से धेर सारा फुसिया और प्यार दे सकते हो अपने मजबू वीडियो के सांथ वाई वाई